नमस्कार दोस्तों इंडियन सवेज किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं आलो गोभी की सब्जी जिसके लिए इमें चाहिए यह मैंने 300 गराम गोभी लिये जिसको मैंने काट कर अच्छे से दो लिया और यह मैंने 200 गराम आलो लिये जिसको मैंने इस तरही थैं मेंसाल्य गाट भणटकर भाली खुड़ा है और चुंपोतफी है दो कीए त्षास से काट लिया है और ज पटैशएंगे ज़ले कशंट फो मारो बनाजी है, प्रकली एक चम्मच, और अमचूर पाउडर है यह मैंने आधा चम्मच लेंगे कैसा निया, लाल कि लिए, पाउडर निया ऊपर ultra dark?' अरब मालो मैं सबसे पहले इन को मैं शेलो फ्राइ करोंगी अलु ब्राउन हो रुके द सब्सक्राइब न हमें ब्राउन हो जाएंगे. और यह प्राइब तो ब्राइब रखेंगे अब वाद गोबी रखेंगे दो डाल्य प्राइब हम तो अब अब फ्राइब आलु अब प्राइब पाइब और शुट्टेशचात्ते बेड़ा हैं आज ते दस मिनट करेंगे इसे पिलाते हुए हम इसको फ्राइ करेंगे इसमें थोड़ा से नमक अप्राइड करेंगे ताजी दोड़ा है अब आठे नमस दालेंगे तर्गे में दालेंगे आधर नमस हमीज से दालेंगे देखें अब आठें लगाता लगाते हैं इसके ज़गाँ इसलिए हमारी ब्राउ होने लगेंगे ये देखें कि आपके के यह पाइब हों जाते हैं कि पाइब दॉट हेँ अब और के रहा है बाइब भूगी इसे ज़्वाइब कर दो है कि दॉट अब ₹ अब हम इसको चेक कर लेते हैं और इसको बीच में एक दुबार चेक किया था और इसको चलाया था अब हमारी गोबी को निकाल लिया है अब हम गैस को दुबारा से ओन करेंगे अब हम दुबारा से अब हमने गैस ओन कर लिया है अब हम सबसे पहले इसी जो हम जिसमें गोबी तली थी इसी ओल जो हमारे बच गया है इसी में हम अपना जीरा एट करेंगे सबसे पहले हम जीरा डालेंगे इसमें जीरा ब्राउम होता है तो इसमें गार्लिक काटके रखा यह डालेंगे जीरा ब्राउम हो गया है यह देखिए अब हम इसमें यह गार्लिक अड़ करेंगे काटिशन पिए ज़या दानी डालेंगे कमी रखेंगे वे लाली में जो बाली में है पहले से तो उसको बैलाना करने के लिए आपर बहुत ही कम जो है वे यह दालेंगी जो पहले से हैं मसाला को चलब हो तो यह देखिए अब ब्राउन होगे आव इसमें आटिराइगे क्यास के लो रखेंगे लो रखेंगे लो रखेंगे लो रखेंगे जादा नहीं नहीं जाएगा अगर आप इसका टेस्ट और बढ़ाना चाहते हैं तुसरे आप यहाँ पर बेटर भी रखेंगे लाइट ब्राउन होने तक पकाएगे हैं तक पाएंगे हमारी जो अब इसमें यह जो मारी हरी मिर्ची एड़ करेंगे तक अब रस टमाटर एड़ करेंगे करेंगे जिस्ते भी मसाले आड़ करेंगे करेंगे हल्डी पावडर अंची पावडर लगषिली पावडर ते में द्ली पावडर ये अमाख गरम मसाले नहीं चागेंगे बाटि सारे मसाले आड़ करेंगे ये हमने मसालो को मिक्स कर दिया अब यमिस मो 2 मिलिट के लिए धग कर पकाएंगे फिर हम इसमे अपनी गौवबी और आलो अड़ करेंगे अब हम चेक करते हैं यह देखिए दो मिनट में यह मसाला अच्छे से हैं हमारे मसाले ने तेल छोड़ दिया है यह देखिए टमाटर जो है हमारे बिल्कुल गल गए हैं अब हम इसमें लेखिए आलो गोवी को हम इसमें अड़ करेंगे करें लेखिए अड़ी में देखिए उसमें लेखिए अड़ी तो जादा ने पकाईगे बस एक मिनट के लिए ही इसे चलाते है एक हम दो चलाते हो पाइए जब तक इस निखाल अच्छे से लिक्सना हो जाए आप अगर पाई हम इसको पहुआ है अब जो यह हमने गरम मसाला दिया था यह इसमे एड़ कर देंगे इसके में दिखते हैं हमारी सब्सक्राइब में निकाल देंगे इसको में निकाल लेंगे अब हमारी जो आलू गोबी की सब्सक्राइब कीजिये लाइक कीजिये शेयर कीजिये ताकि मैं और अच्छी वीडियो आप तक लेके आती रहूं तब तक के लिए धन्यवाद